भारतीय एथलीट अविनाश साबले ने पेरिस ओलंपिक में सोमवार को यहाँ पुरुष 3000 मीटर स्टीपलचेज इवेंट में अपनी हीट में पाँचवें नंबर के साथ फाइनल के लिए क्वालिफाई किया। वे इस इवेंट के फाइनल में पहुँचने वाले भारत के पहले एथलीट बन गए हैं। नेशनल रिकॉर्ड होल्डर साबले ने दूसरी हीट में 8 मिनट पंद्रह दशमलव चार तीन सेकंड के साथ पांचवी पोजीशन हासिल की। स्टीपलचेज इवेंट के नियमों के मुताबिक तीन हीट के टॉप पाँच पाँच स्थान पर रहने वाले एथलीटों ने फाइनल का टिकट कटाया। हालाँकि सेबल की हीट टाइमिंग उनके सबसे बेहतरीन प्रदर्शन 8 मिनट नौ दशमलव नौ एक सेकंड से काफ़ी पीछे थी, जो उन्होंने पिछले महीने पेरिस डायमंड लीग में बनाया था। स्टीपलचेज इवेंट के सभी 15 फाइनलिस्टों की टाइमिंग को ध्यान में रखा जाए तो साबले पाँचवें नंबर पर हैं। दूसरे हीट क्वालिफायर में उनकी टाइमिंग सबसे बेहतरीन है। भारतीय खिलाड़ी ने पहले दो लैप में बढ़त बनाए रखी, लेकिन इसके बाद उन्होंने थोड़ी धीमी रफ्तार से दौड़ पूरी की और आखिरी राउंड के लिए क्वालिफाई करने के लिए ज़्यादा टेक्निकल अंदाज में दौड़ लगाई। हालाँकि जब उनकी रफ्तार धीमी हुई, तभी वे लीडिंग पैक से बाहर नहीं हुए और आखिर तक उनकी पोजीशन वही रही।